संसत का बजट सत्र शुक्रवार को भी हंगामें की भेड चड़ गया अडानी समू पर लगे आरूपों की जांच की मांग करती हुए विपक्ष ने खूब नारेवाजी की लोग सभा हो या राज्य सभा दोनों सद्नों में कामकाज नहीं हो सका राज्य सभा में सभापती अग्दीद धनकर के तेवर भी तीखे थे दो पहें ढाई बचे जब राज्य सभा की कारेवाही के साथ साथ हंगामा भी दोबारा शुरू हुआ विपक्षी सदस्यों के हंगामे पर सभापती धनकर खड़े हो गए उन्होंने कहा कि दुर्भाग्य पूर्ण है कि जनता के पैसों के इस तरह बर्बादी हो रही है तेज नारेबाजी के बीच सभापतीक ने आम आदमी पार्टी के सांस संजे सिंग का नाम लेकर चेतावनी दी उन्होंने कहा कि अगर अनुशासन हीनता इसी तरह जारी रही तो वो कारवाई करने कोर मजबूर हो जाएंगे इसके बाद सभापती ने सों बार तर राजे सभा को स्थागित कर दिया अंगामे की बीच राजे सभा सभापती जगदी धनकर खड़े हूँ उन्होंने सभी सदस्यों को संबोधित करती हुए कहा कि मैं करोणों देश्वाजियों की दुख और नाराज़गी को प्रकट कर रहा हूँ यहां पर शिष्टाचार का अभाव दिख रहा है लोग हमसे अपेक्षा रखते हैं कि हम चर्चा करें आपने अपना काम किया है मेरी जानकारी में मुद्दि लाए है और मैं उन पर अपना फैसला लिया है यह दुर्भागेपूर्ण है कि जनता के पैसों के इस तरह बरबादी हो रही है सभापती धनकर अपनी बात रखी रहे थे कि विपक्ष ने फिर हंगामा शुरू कर दिया भारी शोर शराबे की वीग सभापती सदन को सविद करने का एलान करने ही चा रहे पर सामने का नजारा दे बिर्द्दि संसर टीवी पर सामने का द्रश्य तो नहीं दिखा मगर सभापती की भाव देखकर पता चला क्यों काफी गुस्से में उन्होंने आम आदमी पार्टी के सदस से संजय सिंग का नाम लिए सभापती ने चिताबनी भड़े लहजे में कहा मिस्टर संजय सिंग संजय सिंग आप मुझे मजबूर करने हैं अपनी सीट पर जाएए एक चिताबनी लोट के साथ सदन को सूंवार 6 परवरी तक ठगित किया जाता है जो लोग सदन के बेल में आते हैं उनके खिलाप मियमा नुसार कार्रेवाई कुम्ट